दोस्तों लास्ट फ्राइडे का जो लाइव सेशन हुआ था वहाँ पे पूछा गया था कि Avanti Feeds का क्या अभी टेक्निकल सेटअप है। तो मैं सोचा कि उसको प्रॉपर एनालिसिस के साथ और एनालिसिस जो फंडामेंटल और टेक्निकल के साथ आपको प्रेजेंट करूँ, ना कि वहाँ पे डायरेक्टली बोल दूँ कि वहाँ पे क्या ट्रेंड चल रहा है। तो आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए Avanti Feeds का टेक्निकल एंड फंडामेंटल एनालिसिस। तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा सो that आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन सही से मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करने वाला हूं आज Avanti Feeds लिमिटेड का एनालिसिस के बारे में। तो जैसे कि हम लोग को आज पर प्रैक्टिस यहाँ पे एनुअल रिपोर्ट में हम लोग कुछ रिसर्च करके निकालते हैं, लेकिन यहाँ पे मेरे को आज सच कुछ दिखा नहीं, because वहाँ पे मैक्सिमम टू मैक्सिमम उन लोग का परफॉर्मेंस से ज़्यादा वो लोग मैनेजमेंट के ऊपर फोकस किया गया है। मैनेजमेंट में कौन कितना सैलरी ड्रॉ कर रहा है और कौन कितना मीटिंग अटेंड किया, वो सब ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया गया है। और यहाँ पे जो फीड्स के ऊपर जो है और जो फिश फीड्स के ऊपर जो है उसके ऊपर कितना कहाँ से ऑपरेशनल रेवेन्यू आ रहा है उसको उतना ज़्यादा डिटेल आप लोग को देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो उसके लिए उसको टाइम वेस्ट नहीं करके हम लोग सीधा हम लोग का जो स्क्रीनर डॉट कॉम है वहीं से हम लोग कुछ निष्कर्ष निकालने के लिए कोशिश करेंगे, राइट। तो यहाँ पे आप लोग को जैसे मैं थंबनेल में बताया था कि थोड़ा सा कशन रख, रखना है, काफ़ी ज़्यादा कशन रखना है, वो मैं आपको Technical Analysis में बताऊंगा। तो पहले हम लोग इसका फंडामेंटल देख लेते हैं। तो आज पर the fundamental 7311 करोड़ का कंपनी है, करेक्ट। और यहाँ पे डेट है कंप्लीटली 8.14 करोड़ का, जो कि बहुत ही कम है। और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.01। तो यहाँ पे डेट बहुत ही कम है। उस डेट के हिसाब से अगर कंपनी कहीं पे भी प्रॉब्लम होती तो उसको सस्टेन कर सकते, ये हम, हम लोग का मानना है। तो डेट के हिसाब से इन लोग को जज करना ज़्यादा सही नहीं रहेगा, because date इसका काफ़ी कम है। और यहाँ पे आरओसी काफ़ी आप लोग को स्ट्रॉन्ग दिखेगा, that is 36.6% के हिसाब से, राइट। और यहाँ पे पीयर्स कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पे फूड प्रोसेसिंग के ऊपर यहाँ पे जितना सारा जो उसका कॉम्पिटिटर है उसको प्रेजेंट किया गया है, लेकिन Avanti Feeds के साथ उतना ज़्यादा ऊपर नीचे के जो चाहे वो गोदरेज एग्रोवेट है, इसका तो वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, केसी हो गया, तन्वी फूड्स हो गया, यूनिक ऑर्गेनिक्स हो गया, उसका आसपास का ये कंपनी नहीं है। उन, इनका बिजनेस मॉडल और उनका बिजनेस मॉडल में काफ़ी अंतर है। तो हम लोग को अच्छा होगा कि ये सबसे बेहतर होगा कि हम लोग इसको स्टैंड अलोन बेसिस में एनालिसिस करें। खाली एक चीज हम लोग यहाँ पे पता चल सकता है कि लास्ट पांच साल का जो आरओसी है 51.60, उसका एवरेज से अभी कम आरओसी में ये ट्रेड कर रहा है, जो कि 36.6% के हिसाब से है। तो एक की एक नेगेटिव बात है, ऑफ कोर्स नेगेटिव बात है। और यहाँ पे डेट कम है इसलिए हम लोग रिटर्न ऑन इक्विटी देखना एक बार बनता है, आरओई देखना बनता है। तो आरओई निकल के आता है 29.1% का, करेक्ट। और यहाँ पे आप लोग को प्रमोटर होल्डिंग दिखेगा 50% से कम, जो कि 43.7%, और प्लेस परसेंटेज कंप्लीटली जीरो है, तो ये हम लोग का डिस्कस की पार्ट तो है ही नहीं।
तो जैसे कि हम लोग 50% से नीचे कोई भी प्रमोटर होल्डिंग होता है, हम लोग एक बार जाके इन्वेस्टर्स में शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि पब्लिक के पास 23.2% से तीन साल में 33.13% तक बढ़ा हुआ है, राइट। और प्रमोटर होल्डिंग अभी भी कांस्टेंट है लास्ट तीन साल से। और यहाँ पे एफआईए जो है अपना जो होल्डिंग्स है वो भी बढ़ाए हुए तीन परसेंट से सीधा 16.40%, लगभग 13% या 12% के हिसाब से यहाँ पे बढ़ा हुआ है एफआईए का होल्डिंग। लेकिन डीआईए का जो होल्डिंग है उसमें घटा हुआ है। और गवर्नमेंट का भी यहाँ पे होल्डिंग है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो आंध्र प्रदेश इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का कॉर्पोरेशन का है वो कांस्टेंट है 2.72 के हिसाब से है। तो यहाँ पे आज पर the share holding pattern हम लोग को एक बुलिश ट्रेंड देखने के लिए मिल रहा है। काफ़ी अच्छा अच्छा इन्वेस्टर्स का यहाँ पे आ, हम लोग बोल सकते हैं कि इंटरेस्ट जगता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। बट इस हिसाब से हम लोग कंप्लीटली स्टॉक को एनालिसिस करना, कंप्लीटली स्टॉक का अपॉर्चुनिटी को देखना उतना अच्छा नहीं होगा, करेक्ट। और यहाँ पे मैं प्रॉफिट लॉस के ऊपर बात करूंगा तो यहाँ पे मैं नीचे आता हूँ एक बार, यहाँ पे आप लोग को दिखेगा नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट आप लोग को 2009 एंड 10 में माइनस में दिखेगा जो कि लॉस है। उसके बाद यहाँ पे कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंसी जो है 2018 तक था, उसके बाद कंसिस्टेंसी में रुकावट आया हुआ है। जैसे कि 2019 में सीधा 446 जो 2018 में था सीधा टू, टू, 274 आ गया है 2019 में। उसका थोड़ा सा बढ़ा हुआ है 2020 में, जो कि एक अच्छी बात है। 346 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहा है। तो यहाँ पे प्रॉफिट कंसिस्टेंसी नहीं है, इसका मतलब है कि हम लोग का यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा विजन देखना, मतलब मल्टीबैगर टाइप विजन देखना बिल्कुल भी सही नहीं होगा, करेक्ट। और यहाँ पे कैश फ्लो के ऊपर बात किया जाए, कैश फ्लो सही है, 452 करोड़ का कैश फ्लो है जो लास्ट तीन साल में जनरेट हुआ है, और लास्ट पाँच साल का जो जनरेटेड कैश फ्लो है 494 करोड़ है। कंपनी के पास पैसा आ रहा है, प्रॉफिट भी आ रहा है, कैश फ्लो भी सही है, तो उस हिसाब से फिनेंशियली कंपनी एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है, एक हेल्दी कैश फ्लो आप लोग का मेंटेन किया हुआ है। और रिजर्व्स के ऊपर बात किया जाए, 1603 करोड़ का एक रिजर्व है जो कि अपना आर एन डी का हो गया या बिजनेस एक्सपांशन के लिए उसको यूज बिल्कुल कर सकता है। तो यहाँ पे जो श्रिम्प फूड है उसके ऊपर काम कर रहा है, जैसे कि आप लोग को मैं स्टार्टिंग से बताया था, लेकिन इसका एनुअल रिपोर्ट में जाके मैं बहुत कोशिश किया, उतना ज़्यादा मेरे को फीडबैक नहीं मिल पाया इसके ऊपर, करेक्ट। और यहाँ पे वन डे के हिसाब से टेक्निकल चार्ट में फाइव एटीन थर्टीन में यहाँ पे हम लोग जो ट्रेंड हम लोग कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पे जो ब्रेक छोटा सा जो कंसल्टेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ था, ये काफ़ी लंबा ब्रेकआउट है। तो इतना लंबा आप लोग का ब्रेकआउट, इसका तो रिजल्टेंट बिल्कुल भी नहीं है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग एक देख सकते हैं कि एक छोटा सा कंसोलिडेशन हो सकता है, थोड़ा लंबा टाइम के लिए हो, लेकिन जो रेंज रहेगा, जो विड्थ रहेगा वो छोटा रह सकता है, राइट। तो यहाँ पे आप लोग का गिरावट 521 तक ऑन द मिड टर्म में या शॉर्ट टर्म में आने के लिए हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं।
और वन वीक के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो, यहाँ पे भी सेम कंसोलिडेशन हुआ है मिड टर्म में भी, और यहाँ पे ब्रेकआउट भी दिया हुआ है। लेकिन ब्रेकआउट में थोड़ा सा रुकावट आने के लिए जैसे कि हम लोग को दिख रहा है, यहाँ पे कोई भी कंक्लूजन लंबा टाइम के लिए या मिड टर्म में हम लोग देख नहीं सकते, बट स्टिल यहाँ पे भी जो कंसोलिडेशन यहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा जो रुकावट है वहाँ पे नहीं है। यहाँ पे जो ब्रेक, जो इंटेंसिटी है उसमें मतलब कंसिस्टेंट है, लेकिन यहाँ पे जो गिरावट हो सकता है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 510, जो कि पिछले टाइम पे भी निकला हुआ था, तो 510 तक यहाँ पे गिरावट हो सकता है for the short term, mid term and long term के बीच में, करेक्ट। तो उसके हिसाब से 510 को आप लोग टारगेट रख के बिना कंफ्यूजन के साथ 510 को एक बार जो वहाँ पे एंट्री लेवल आप लोग सोच सकते हो, राइट। और यहाँ पे अब तक थ्रेट नहीं बताया हूँ, उस थ्रेट को भी आप लोग को ध्यान में रख के आपको ट्रेड करना है फॉर द स्विंग ट्रेड. यहाँ पे Long term investment की बात मैं कभी नहीं करूंगा because this is not a stock for the long term investment. और यहाँ पे जो रिवर्स ट्रायंगल बना हुआ है तो आप लोग बोलोगे यार रिवर्स ट्रायंगल तो एक it is a sign of आप लोग का मल्टी बैगर। मैं मानता हूँ इसका जो साइन है मल्टी बैगर का साइन है, और जो रिवर्स ट्रायंगल बना भी है बहुत शार्पनेस के साथ भी बना हुआ है, लेकिन इसका जो स्लोप है वो थोड़ा मेरे को पसंद नहीं आया। स्लोप मतलब अगर 45 डिग्री का स्लोप होता और यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा उछाल फिर बहुत ज़्यादा गिरावट, इसके हिसाब से अगर यहाँ पे रिवर्स ट्रायंगल बनता है तो ये थोड़ा सा भ्रम पैदा कर सकता है, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो उस कंफ्यूजन का शिकार ना होके जैसे हम बता रहे हैं, जैसे कि हम लोग को मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ, उस हिसाब से अगर आप लोग का स्ट्रैटेजी रहेगा ऑन द अवंती सीड्स, ये आपको ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। तो जैसे कि मैं बताया आप लोग को, यहाँ पे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रख के काम करना है। और यहाँ पे भी आप लोग को 510 का एक टारगेट दिख जाएगा टुवर्ड्स डाउन। तो यहाँ पे ये वाला जो ब्लू ब्लू है, ब्लू का अगर आप लोग इसके आसपास का देखोगे तो जब भी गिरावट होगा और इसका नीचे भी आएगा तब आप लोग को इन्वेस्टमेंट करना चाहिए फॉर द स्विंग ट्रेड. तो इसका भी जो लेवल आ रहा है 500, 510 आ ही रहा है, राइट। तो यहाँ पे भी हम लोग एक दूसरा कंक्लूजन मिल गया। तीसरा कंक्लूजन जो है हम लोग का सबसे रिलायबल पैटर्न, यहाँ से मैं आप लोग को थोड़ा सा ध्यान से देखने के लिए मतलब आप लोग को रिक्वेस्ट करूंगा। यहाँ पे सबसे पहले देखिए जो टारगेट है, सबसे पहले यहाँ पे जो गैप डाउन ओपनिंग हुआ था, ये आपका टारगेट मान सकते हो आप लोग। तो टारगेट जो है आप लोग को दिख जाएगा five hundred, ए, सॉरी, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी नाइन, छह सौ सत्तर के आसपास का यहाँ पे टारगेट दिख जाएगा। आप लोग खुश हो जाओगे यार, 670 का टारगेट है तो अभी तो अभी इसके लिए तो बहुत अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है हम लोग का। लेकिन जो थ्रेट है उसको भी तो देखना पड़ेगा ना। तो थ्रेट क्या है, यहाँ पे जो गैप अप ओपनिंग हुआ है, तो यहाँ पे जो गैप अप ओपनिंग हुआ है तो यहाँ पे जो उसका जो टॉप लेवल है, जो टॉप कैंडल का जो टॉप है, तो वहां पे आप लोग को दिखेगा 342।
अगर 342 के आसपास कभी भी आ जाए तो आप लोग उस हिसाब से यहाँ पे उस टाइम का क्या जो सिचुएशन है, अदरवाइज हम लोग तो हर फ्राइडे 9:30 इवनिंग में हम लोग करते हैं हम लोग का जो लाइव सेशन, तो वहाँ पे भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। तो 342 का एक लेवल, एक जो थ्रेट होता है वो होना ही चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग को उसको ध्यान में रख के काम करना है। ये आप लोग को एक पीछे की तरफ एक हमेशा याद दिलाते रहेगा जब भी आप लोग इन्वेस्ट किए होंगे। तो इसलिए मैं बोला इसको ज़्यादा लंबा टाइम तक इन्वेस्ट अभी के लिए मत करना, करेक्ट। और यहाँ पे दूसरा चीज़ क्या है, यहाँ पे जो गिरावट दिखाने का मैं जो बताया आप लोग को, और थोड़ा सा जो कंसोलिडेशन का भी मैं बात किया था, इसका जो ये है कि यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बन रहा है तो उस ग्रीन कैंडल के साथ यहाँ पे वॉल्यूम सपोर्ट में बिल्कुल भी नहीं है। तो आप लोग अगर उस हिसाब से भी बात करोगे तो यहाँ पे अवंती सीड्स में एक गिरावट दिखा सकता है for the short term, correct. और यहाँ पे मैं बात करूंगा अगर डाइवर्जेंस की, कोई भी आज तक डाइवर्जेंस नहीं बना हुआ है तो उसका जो चार्ट है मैं आपके सामने इसीलिए नहीं लाया हुआ हूँ। तो फिर मैं अभी बात करूंगा इसका जो कोरिलेशन कोफिशिएंट है निफ्टी के साथ, तो कोरिलेशन कोफिशिएंट निकल के आता है 0.35। इसका मतलब है भी निफ्टी का मूवमेंट जिस तरफ होगा थोड़ा सा मूवमेंट तो यहाँ पे अवंती फीड्स में बननी चाहिए, उतना ज़्यादा नहीं, मतलब नॉट लाइक रिलायंस, बट थोड़ा सा मूवमेंट 30% का मूवमेंट यहाँ पे आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का। तो यहाँ पे उस हिसाब से जब भी आप लोग अवंती फीड्स का जब आप लोग एनालिसिस करते हो, पूरा इंडिपेंडेंट होके मत करना, थोड़ा सा निफ्टी के ऊपर डिपेंडेंसी रख के करना ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूंगा जो कि हम लोग को कंक्लूजन पे लाने के लिए कोशिश करता है और हम लोग को एक अच्छा हेल्प करता है कंक्लूजन पे आने के लिए, राइट। तो यहाँ पे स्टॉकिस्टिक आरएसआई का जो चार्ट है उसमें आप लोग को दिखेगा एक ओवरबॉट जोन। तो ओवरबॉट जोन में है और यहाँ पे एक जो कैंडल बना हुआ है लगभग एक छोटा सा रेड कैंडल बन रहा है, अभी लाइव मार्केट में शूट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर दो रेड कैंडल बन जाता है तो आप लोग को यहाँ पे सेल करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। और यहाँ पे ऑलरेडी सेलिंग सिग्नल एक बार आया हुआ था, बट यहाँ पे रेस्पॉन्ड नहीं किया गया था, बट यहाँ पे स्टिल रेस्पॉन्ड अभी करेगा बिकॉज ऑफ ये पिछले वाला जो फेलियर है उसको थोड़ा सा आप लोग को समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो फेल हो गया दोबारा तो फेल होना नहीं है, बिकॉज इसका जो वॉल्यूम है उसको जब तक सपोर्ट नहीं करेगा तब तक यहाँ पे स्टॉक का मूवमेंट होना मुश्किल है, करेक्ट। और वन वीक के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे आप लोग को मिड रेंज के अंदर ही है, तो यहाँ पे आप लोग को कोई कंक्लूजन निकालना ज़्यादा सही नहीं रहेगा, करेक्ट। और यहाँ पे भी वन मंथ के हिसाब से भी ये भी मिड रेंज में ही है, इस रेंज के अंदर में जब भी रहता है तो यहाँ पे हम लोग ज़्यादा कंक्लूजन नहीं निकाल पाएंगे। तो जिस हिसाब से ट्रेंड अभी चल रहा है मिड और शॉर्ट जो लॉन्ग टर्म है उसको ट्रेंड को थोड़ा फॉलो कर सकता है, इतना ही हम लोग को निष्कर्ष मिल सकता है। लेकिन वन डे के हिसाब से आप लोग को एक बार सेल करना ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो उसके हिसाब से आप लोग का अपना पोर्टफोलियो मैनेजमेंट जरूर कीजिएगा। तो ये था अवंती फीड्स का फंडामेंटल और Technical Analysis. कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट्स में जरूर बताना, और कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, वो भी आप लोग पूछ सकते हो, कमेंट्स में पूछ सकते हो कि आप लोग कौन सा स्टॉक के ऊपर वीडियो चाहते हो, तो मैं उसको बनाने के लिए जरूर कोशिश करूंगा। और जैसे कि मैं फिर से बता देता हूँ कि हर फ्राइडे को नाइन थर्टी इवनिंग में हम लोग जो करते हैं हम लोग का जितना Technical Analysis, और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि करंट सिचुएशन में क्या मार्केट का पोजीशन है और कौन सा स्टॉक का क्या मूवमेंट होने वाला है आज पर योर सजेशन। तो उसको देखना ना भूलेगा, उसको मिस मत कीजिएगा, सो that हम लोग का जो इंटरेक्शन है वो हमेशा ऐसे ही बना रहे। तो आपका अपना अपना पोर्टफोलियो का, अपना फैमिली का सबका ख्याल रखिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.